Welcome 7th class students, सातवीं कक्षा के बच्चों का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे unit 4 सरल समीकरण, सिंपल इक्वेशन, और ये Topic1 है। तो सबसे पहले इस Topic में हम समीकरण क्या है, व्हाट इज़ इक्वेशन, इक्वेशन होती क्या है, और इसके बारे में हम विस्तृत जानकारी हासिल करेंगे। एक समीकरण चर वेरिएबल पर एक प्रतिबंध होता है। प्रतिबंध का होता मतलब होता है कंडीशन। कंडीशन यह कि दोनों व्यंजक का मान बराबर होना चाहिए। दोनों व्यंजक लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड के जो एक्सप्रेशन है वो बराबर होने चाहिए। जो लेफ्ट हैंड साइड का एक्सप्रेशन है और राइट हैंड साइड का एक्सप्रेशन है वो आपस में बराबर होने चाहिए। दूसरा, दोनों व्यंजकों में कम से कम एक में वेरिएबल होना चाहिए, चर होना चाहिए, या लेफ्ट हैंड में वेरिएबल हो या वो राइट हैंड साइड में, पर दोनों में से एक में ये मस्ट बी कंडीशन, ये कंडीशन है कि प्रतिबंध है कि इस दोनों लेफ्ट हैंड या राइट हैंड साइड में एक एक्सप्रेशन में वेरिएबल होना जरूरी है, उसे ही हम समीकरण कहेंगे। An equation, an equation is a condition on a variable. The condition is that two expression should be equal value, at least one of the two expression must contain variable. जो ऊपर मैंने बात कही, इक्वल वैल्यू मतलब लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू जो एक्सप्रेशन है और जो एक्सप्रेशन है, एक्सप्रेशन व्यंजक जिसे हम कहते हैं, वो लेफ्ट हैंड साइड का और जो राइट हैंड साइड का एक्सप्रेशन और व्यंजक है उसके बराबर होना चाहिए, और दोनों में से एक में वेरिएबल होना जो मैंडेटरी है, कंडीशन है, तभी जाके हमारा जो है वो जो इक्वेशन है कहलाएगी, समीकरण कहलाएगा। उसके बाद समीकरण को लिखने का तरीका कैसे हो, किस प्रकार एक फॉर्मेशन हो, बनता किस प्रकार है। तो समीकरण में यहाँ पे मैंने एक लिख रखा है ए एक्स प्लस और माइनस, इस अगले वाले बॉक्स में बी, और यहाँ इक्वलिटी का साइन है और सी है। तो जो इक्वलिटी का निशान है जिसे हम बराबर है कहते हैं और समता का चिन्ह जिसे हम कहते हैं, इससे इस तरफ को जितना भी हमारे पास यहाँ से लेके यहाँ तक ये सारा लेफ्ट हैंड साइड कहलाता है, और समता के उस पार बराबर है कि उस पार जो कहलाएगा वो दायां पक्ष कहलाता है और राइट हैंड साइड है। तो अर्थात एक ही इक्वेशन में एक लेफ्ट हैंड साइड होता है और एक राइट हैंड साइड होता है। तो यहाँ पे ए एक्स, ए को मैंने एक्स से मल्टीप्लाई, ये यहाँ पे गुणांक है जिसे हम कोफिशिएंट कहते हैं, और ए के स्थान के ऊपर एनी नंबर हो सकता है। यहाँ पे हम इस ए के स्थान के ऊपर प्लस में हो चाहे माइनस में हो, जमा में हो माइनस में हो, माइनस तीन भी हो सकता है, यहाँ पे माइनस तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, सात भी हो सकता है, माइनस नौ भी हो सकता है, और दो बटा तीन और माइनस पाँच बटे ग्यारह। तो इस प्रकार की संख्याएं कोफिशिएंट में इस प्रकार हम लिख सकते हैं। दूसरा है एक्स, यहाँ पे एक्स है या वाई भी लिख सकते हैं हम इस स्थान के ऊपर, इस बॉक्स में यहाँ पे वाई ले जाएंगे या जेड ले जा सकते हैं, M N O P S T U V. मगर जितने भी ये चर होंगे ये इंग्लिश के स्मॉल अल्फ़ाबेट में लिखे जाएँगे, जिन्हें हम Variables कहते हैं। वेरिएबल के बाद चिन्ह मैंडेटरी है, साइन। अगली अगर हमने संख्या लिखनी हो तो उसमें प्लस या माइनस भी हो सकता है, गुणा भी हो सकता है, भाग भी हो सकता है। प्लस के लिए योग, माइनस घटाव और गुणा और भाग का चिन्ह साइन हो होता है। उसके बाद हमारे पास अगला जो अचर है जिसे हम कांस्टेंट कहते हैं। कांस्टेंट कोई भी नंबर, एनी नंबर हो सकता है, सात है तो सात। कांस्टेंट की वैल्यू कहने का मतलब जिसकी वैल्यू चेंज ना हो, जो फिक्स रहे उसे हम चर कहते हैं, और जिसमें वैल्यू बदलती रहे, not fixed हो, उसे अचर कहते हैं। तो यहाँ सात है, दस है, हमें मालूम है कि सात की वैल्यू सात ही होती है, दस, सौ, एक बटा दो और चार बटा सात, तेरह बटे चार। इस प्रकार जितने भी हैं इन्हें हम कांस्टेंट कहेंगे। उसके बाद समता का चिन्ह है, इक्वलिटी के उस पार और इस तरफ को लेफ्ट हैंड साइड, उस तरफ right hand right hand side में जीरो भी हो सकता है, अचर कांस्टेंट प्लस में भी हो सकता है, माइनस में भी हो सकता है, एनी नंबर भी हो सकता है। नंबर में जैसे माइनस तीन है तो यहाँ माइनस तीन भी लिख सकते हैं हम, यहाँ आठ भी हो सकता है, यहाँ माइनस तेरह भी हो सकता है, या तेरह बटे तीन बटे दो भी हो सकता है। तो कांस्टेंट। तो इस प्रकार एक हमारे पास समीकरण की एक फॉर्मेशन है। समीकरण में पहले इस प्रकार लिखा मैंने, ए से एक्स को गुणा तो बन गया ए एक्स, आगे चिन्ह प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है, अगला कांस्टेंट बी है, समता का चिन्ह, उसके बाद सी है, तो अगला कांस्टेंट है। तो इस प्रकार एक समीकरण की फॉर्मेशन होती है जिसमें एक लेफ्ट हैंड साइड होती है, एक राइट हैंड साइड होती है, गुणांक वेरिएबल भी, गुणांक की गुणा चर से होती है और प्लस और माइनस का चिन्ह हो सकता है। आगे कांस्टेंट हो भी सकते हैं, नहीं हो सकते, मगर इक्वलिटी का निशान होगा और इक्वलिटी के निशान के उस तरफ अचर जरूर होगा। तो इस प्रकार हमारा समीकरण बनता है, इक्वेशन फॉर्मेशन होती है। इस प्रकार मैंने यहाँ लिख रखा है minus nine y plus eleven is equal to sixty five. तो यहाँ पे माइनस नाइन वाई से लेके इलेवन तक जो इक्वलिटी का साइन है उससे इस तरफ को ये कहलाएगा लेफ्ट हैंड बायां पक्ष, और इक्वलिटी के उस तरफ को दायां पक्ष। दायां पक्ष में सिक्सटी फाइव है जो कि एक कांस्टेंट है, और यहाँ पे y को नाइन माइनस नाइन से गुणा है तो यहाँ माइनस नौ गुणांक है, ये प्लस में भी हो सकता है माइनस में भी हो सकता है। Y यहाँ पे वेरिएबल है और आगे जो चिन्ह है ये प्लस में भी हो सकता है माइनस में हो सकता है। तो कांस्टेंट अचर, तो इस प्रकार हमारे पास है कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में हमारे पास एक इक्वेशन बन गई। अब वेरिएबल क्या होता है, what is variable, चर क्या है। अब variable take on different value, जो डिफरेंट वैल्यू ले, जिसकी अलग अलग वैल्यू हो, मान हो, इट्स वैल्यू not fix, जिसकी एक स्थिर वैल्यू ना हो, चर का मान निश्चित या स्थिर नहीं होता। वेरिएबल are written as, जिन्हें हम स्मॉल लेटर्स के द्वारा लिखते हैं, X Y Z L M N P, इस तरह एक्सेट्रा। हम बहुत सारे इसमें स्मॉल लेटर में ही जब भी लिखा जाएगा तो स्मॉल लेटर में लिखा जाएगा। सच एज जैसे तीन को एक्स से गुणा की तो तीन एक्स बन गया, माइनस सात से वाई को गुणा की तो माइनस सात वाई, ये व्यंजक एक्सप्रेशन बन गए। जब हम इनमें इक्वलिटी का साइन लगाते हुए इन्हें लिखेंगे तो ये समीकरण बन जाएँगे। तो एक समीकरण में वेरिएबल होते हैं, तो यहाँ वेरिएबल एक्स है और यहाँ वेरिएबल वाई है, और जितने भी वेरिएबल हैं उनके हम ऊपर हम एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन चारों ऑपरेशन जो है हम उनके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता वैल्यू अचर की। इस प्रकार हमारे पास आपकी जो टेक्स्ट बुक है उसका एक्सरसाइज 4.1 है, इसका क्वेश्चन नंबर वन है। तो इसमें निम्नलिखित सारणी के अंतिम स्तंभ को पूरा कीजिए। जो हमारे पास यहाँ कॉलम है इसको हमने पूरा करना है। करना कैसे है, ये बुक्स में दे रखा है, इक्वेशन आपके पास बुक्स में दे रखी है, वैल्यू दे रखी है, आपने यहाँ पे जो फिलिंग द ब्लैंक्स करना है, यस या नो यहाँ पे करना है। करना कैसे है, पहले आप यहाँ पे जो वेरिएबल है वैल्यू दी है उसकी वैल्यू आप लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड यहाँ पे चुनाव करेंगे कि यहाँ एक्स जमा तीन क्या है, वो लेफ्ट हैंड साइड है, जीरो क्या है यहाँ पे राइट हैंड साइड है। तो यहाँ पे x का मान जहाँ हमें x नज़र आ रहा है वहाँ हम तीन रखें तो हमारे पास x के ऊपर हम तीन वैल्यू रखेंगे तो तीन जमा तीन छः होता है, और लेफ्ट हैंड साइड में छः आ गया, राइट हैंड साइड में जीरो आ गया, तो छः कभी जीरो के बराबर नहीं होता, तो left hand side is not equal to right hand side. तो इस प्रकार यहाँ पे हम नो लिखेंगे, नहीं, क्यों, ये सेटिस्फाइड नहीं करता, इक्वेशन is not satisfied. और इसी प्रकार x जमा तीन बराबर जीरो, यहाँ x के स्थान के ऊपर हम जीरो रखेंगे तो हमारे पास x जमा तीन, x जमा तीन हमारे पास यहाँ लेफ्ट हैंड साइड है। जब हम x के स्थान के ऊपर जीरो रखेंगे तो हमारे पास जीरो जमा तीन तीन आएगा और राइट हैंड साइड में जीरो है, तो इस प्रकार तीन कभी भी जीरो के बराबर नहीं होता, तो ये सेटिस्फाइड नहीं कर पा रहा है समीकरण कोई वैल्यू, तो इसमें लिखेंगे नो। एक्स माइनस सात बराबर एक, यहाँ एक्स के ऊपर सात रखना हमने, तो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में कौन सा है, एक्स माइनस सात है, एक्स के मान के ऊपर हम सात यहाँ रखेंगे वैल्यू, तो सात माइनस सात जीरो हो जाएगा। और right hand side, right hand side यहाँ पे है, राइट हैंड साइड का मान एक है, तो जीरो कभी भी एक के बराबर नहीं होता, तो यहाँ भी वैल्यू सेटिस्फाइड नहीं करी। X is equal to seven is not satisfy the equation, x minus seven is equal to one. Next है five x equal to twenty five, तो यहाँ एक्स का मान हमने जीरो पुट करना है, तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में फाइव एक्स है और फाइव को एक्स से, एक्स का मान जीरो है, जब पाँच को जीरो से गुणा करेंगे तो जीरो आएगा, और राइट हैंड साइड में हमारे पास पच्चीस है, जीरो कभी पच्चीस के बराबर नहीं होगा, तो यहाँ पे x equal to zero not satisfied this equation नहीं लिखेंगे। उसके बाद five x equal to twenty five, तो यहाँ पे एक्स का मान जो है हम रखेंगे x equal to minus five, तो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में फाइव एक्स है, five x five into x का मान हम यहाँ पे लेंगे माइनस फाइव, तो minus five into minus five minus twenty five, और राइट हैंड साइड में देखा हमारे पास ट्वेंटी फाइव, तो लेफ्ट हैंड की वैल्यू जो राइट हैंड वैल्यू से मैच नहीं कर रही है, तो इस प्रकार हम लिखेंगे x is equal to minus five not satisfy the equation five x is equal to twenty five.
इसका next part m by three is equal to two और एम का मान हमें लेना है माइनस सिक्स। तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड है m upon three minus six upon two तो that is minus three and right hand side is equal to two तो the value of minus three is not equal to two then this equation not satisfied m is equal to minus six not satisfy this equation then we write here no. M बटा तीन बराबर दो और एम का मान हमने शून्य लेना है तो यहाँ पे बायां पक्ष जो है एम बटा तीन है, एम के स्थान के ऊपर हम जीरो पुट करेंगे और जीरो बटा तीन, जीरो से तीन से भाग करेंगे तो जीरो आएगा और यहाँ पे दायां पक्ष जो है वो दो के बराबर है तो जीरो कभी भी दो के बराबर नहीं होती। तो इस प्रकार हम लिखेंगे कि right hand side is not equal to left hand side तो ये यहाँ पे हम नो नहीं लिखेंगे या नो लिखेंगे। एट्थ जो इसका पार्ट है m by three is equal to two और एम की मान जो है सिक्स लेना हमने। तो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास है m upon three six upon three तो डिवाइड करेंगे टू आएगा और यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में भी टू आ गया, राइट हैंड साइड में भी टू है, तो दोनों वैल्यू मैच कर रही हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे हम हाँ या यस। तो ये क्वेश्चन नंबर वन है जिसमें आपने वैल्यू जो है गिवन वैल्यू जो है इस समीकरण इक्वेशन को सेटिस्फाइड करती है या नहीं करती है, इसके लिए हमने हाँ या नहीं लिखना है। इसके बाद हमारे पास है question number four, write equation for the following statement. निम्नलिखित कथनों के लिए समीकरण दीजिए। तो हमारे पास यहाँ पे स्टेटमेंट दे रखी है, इसको हमने पढ़ना है और इसकी हमने एक इक्वेशन फॉर्मेशन करनी है, इक्वेशन बनानी है हमने। इक्वेशन इक्वेशन कैसी बनाई जाएगी स्टेटमेंट को, the sum of number x and four is nine. तो x का हमने x और फोर का हमने क्या करना है, सम करना है और that is is का मतलब नाइन। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे वेरिएबल क्या है, x है और सम करना है तो उसके लिए प्लस है, फोर है और बराबर है किसके है, नाइन। तो x plus four is equal to nine इसकी इक्वेशन बन जाएगी। इसी प्रकार हमारे पास दूसरा पार्ट है, two subtracted from y is eight, y में से दो घटाने पर आठ प्राप्त होता है। तो सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्ट के लिए माइनस का है, y से दो करना है तो y minus दो, यहाँ टू माइनस वाई ना किया जाए बल्कि y minus two is equal to eight, तो y minus two is equal to eight, variable है y और y minus two is equal to eight. इसी प्रकार इसका फोर्थ पार्ट है, इसी क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ पार्ट है, the number b divided by five gives six, संख्या b को पाँच से भाग देने पर छः प्राप्त होता है। तो संख्या क्या है हमारे पास, वेरिएबल क्या है b, इसको भाग करना है तो डिवाइड बाई फाइव, कितना आता है इसका आंसर सिक्स। तो b upon five is equal to six और बी अपॉन फाइव को हम लिख सकते हैं एक बटा पाँच भी लिख सकते हैं, एक बटा पाँच बी बराबर है सिक्स के बराबर हो जाएगा। इसी प्रकार हमारे पास इसी का क्वेश्चन का part number question number four का पार्ट नंबर सेवन है। One fourth of a number x minus four gives us four. कोई वेरिएबल एक्स है, उसका हमने वन फोर्थ लेना है, वन अपॉन फोर लेना है और उसमें माइनस कर देना है उसमें से फोर। तो यहाँ पे वन हमारे पास एक्स वेरिएबल है, वन फोर्थ हो गया one upon four x minus करना है तो माइनस फोर गिव्स, गिव्स का मतलब इक्वलिटी that is four. तो ये हमारे पास क्या बन गई, एक इक्वेशन बन गई। स्टेटमेंट को पढ़ते हुए हमारे पास एक इक्वेशन बन गई। अगला है if you take away six from six times y you get sixty. यदि आप y के छः गुणे में से छः घटाएँ तो आपको साठ प्राप्त होगा। वेरिएबल है यहाँ पे y, इसका छः गुना करना है, छः से गुना कर देनी है, घटाना भी इसमें से छः ही है और प्राप्त होगा बराबर है का निशान साठ। तो बन जाएगा हमारे पास छः को y से गुना करेंगे तो six y minus six is equal to sixty. तो इस प्रकार हमारे पास बन जाएगा six y minus six is equal to sixty. अगले क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित समीकरणों को सामान्य कथनों के ऊपर में लिखिए। Write the following equation in statement form. यहाँ पे हमारे पास इक्वेशन दे रखी है, इक्वेशन से हमने इसकी स्टेटमेंट जनरेट करनी है। तो p plus four is equal to fifteen, the number the sum plus के लिए आएगा सम, और नंबर y हम वेरिएबल को लिखेंगे number p and four is fifteen. तो इस प्रकार p का, p में हम अगर हम चार जोड़ें तो हमारे पास p में चार जोड़ने पर हमें पंद्रह प्राप्त होता है। हम इस प्रकार लिख सकते हैं p संख्या p संख्या p में चार जोड़ने पर पंद्रह प्राप्त होता है। तो इस तरह हिंदी में इसकी बन जाएगी। इंग्लिश में the the sum of number p and four is fifteen. इसी प्रकार two m is equal to minus seven, two times करना है तो two times of m is minus seven. अगला है m by five is equal to three, तो the number m divided by five, m को हमने पाँच से भाग करना है और जो हमें देता है तीन, तो the number m divided by five gives us three. अगला है four p minus two is equal to eighteen, तो संख्या p के चार गुणे, यहाँ फोर पी का मतलब चार गुणे का और माइनस का मतलब घटाने पर कितना दो और कितना प्राप्त होता है एटीन। संख्या p के चार गुणे का दो घटाने पर अठारह प्राप्त होता है। इस प्रकार हमारे इसके इस इक्वेशन की हमारे पास एक स्टेटमेंट सामान्य कथन इसमें बन जाएगा। P upon two plus two is equal to eight, तो संख्या p का एक बटा दो को बोलते हैं आधा, संख्या p के आधे में से दो जोड़ने पर आठ बराबर मिलता है। तो इस प्रकार हमारे पास p upon two plus two is equal to eight लिखा जाएगा। संख्या p के आधे में से दो जोड़ने पर आठ मिलता है। तो ये आपकी एक्सरसाइज जो आपकी थी फोर पॉइंट वन, जो आपकी इसमें क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव हमने किया। Thank you.